हेलो एबरिबड़ी गूफी अंकल प्रोडक्शन में आपका स्वागत है अमन टीवी नाम था यार अपना ही नाम भूल जाता हूँ मैं देखो 6 साल चे पिछले VFX घोल घोल के पीर आउं तब ही मेरा पाए में जेता नहीं लगता था आज हम लोग बात करने वाले हैं पठान मूवी के टीजर में दिखाया गए VFX के बारे में इस वीडियो को एंड तक देखना और मेरे साथ बने रही है सबसे पहले दिमाग में जो नोटिस करने वाले शॉट्स आते हैं वह है इस ट्रक पर चड़के मारेंगे वाले शॉट्स शॉट्स प्रैक्टिकली फिल्माया गया था तब तक जब तक कोरोना वाइरस आ नहीं गया था के लीक में आपको दिखा रहा हूं जो ऐसे लीक साय थे में ऐसे स्टंट्स हो रहे थे तो यहां पर आगर आप इस शॉट्स को देहान से देखें तो शारुक का जो चेहरा है वो काफी ज्यादा एक्सप्रेशन लग रहा है इसलिए क्योंकि यह यहां पर शारुकान है ही न अब नोटिस नहीं करते हैं जब लोग फिल्म उनके लिए बनाते हैं जो सीधा देखने जाता है फ्रेम पॉस करके देखने वाला फ्री थोड़ी नहीं बनाते है माई थरह है इन दा हीट ओप एक्शन चीज को नोटिस नहीं करते है जो है जीरो रइस फैन और हैपी नियो रिपोर्ट्स के माहने तो 70% VFX का काम होने वाला है और 30% होने वाला है रेड चिली इस वज़े से आपको जो फिनस होती है VFX में हो सकता है अभी कम दिखाई दे रही हो चिनेमा में एक अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल सकता है बाकि एक डेड़ मिनट से कम के भी टीजर में हम फिल्म को जज नहीं कर सकते हैं जो हैं आउट आफ कॉंटेक्स काई शॉट्स दिखाते हैं कि हाइप बनाने के लिए है तो क्रियेट कर दी है ट्रेलर का वेट करते हैं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ना कि तब तक जो है मैंने ले लिए हैं उन्होंने रिलीज डेट को टाल कर सौ करोड एक्स्टा फूखने वाले हैं उपर से अपने आधिपुरुष का चैश्मा उठाओ यह बहतर लग रहा है मैं हमिलता हूं आप से अपने अगले वीडियो में आप लाइक करके जाना सब्सक्राब कर लेने है लाइक कर लेतराओ लेतराओ लेके जाद कर लेडियो में आप कर लेतराओ लेका चैश्मा फइसे बहा हैं आपुरुष को टुक्ता वेक्स आपने आप मैं अपने एक डिरूक्षे पूरुएर।